आज हम लोग देखने वाले हैं शनिदेव का गोचर कैसा रहने वाला है मेष राशि का लोग के लिए। ओम नमः शिवाय। चलिए आज देखते हैं कैसा होगा उनका दृष्टि का प्रभाव। सबसे पहले शनिदेव कुंभ राशि में ढाई साल से गोचर कर रहे थे, ढाई साल पहले से, यानी कि करीब जनवरी 2023 से शनिदेव कुंभ राशि में उनका प्रवेश हुआ था। उसका प्रभाव उस समय के बाद से फिर अभी शनिदेव कुंभ राशि में वक्री होने वाले। वक्री ग्रह का सबसे पहले बात कर लेते हैं, जब भी कोई ग्रह वक्री होता है तो क्या होता है, मतलब एक छोटा सा पॉइंट में डिस्कस कर ले रहे हैं। मान ले रहे हैं कि एक मिनट रुक जाइएगा बस, यहाँ पे वाइट, यहाँ पे पृथ्वी है, यहाँ पे सूर्य भगवान के आसपास चक्कर काटता है पृथ्वी। तो उस समय कोई भी ग्रह जब वक्री हो रहा है तो मतलब इन नॉर्मल स्टेट है, जब कोई ग्रह वक्री नहीं है। लेकिन जब कोई ग्रह वक्री होता है तो यहाँ पे ना होके बहुत पृथ्वी से करीब होके गुजरता है, जिसके कारण उसका प्रभाव जो होता है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो उसके प्रभाव से मानव जीवन पे क्या उसका असर पड़ता है, अब यहाँ देख लेते हैं। सबसे पहले अब शनिदेव वक्री होने वाले हैं, यहाँ आपके लाभ भाव में वक्री होने वाले हैं। इनकम के लिए वैसे भी मेष रा, जितना भी लोग मेष राशि का है, जब से शनिदेव मकर राशि में गए हैं, मकर राशि के बाद से हालाँकि उनका साढ़े सात ही चल रहा है, लेकिन तब भी उनका इनकम और उनका करियर, हालाँकि मेंटल ट्रॉमा हो सकता है कि फालतू का स्ट्रेस वगैरह इन सब चीज़ देखने को मिल सकता है, क्योंकि शनि का गोचर जब भी चंद्रमा पे से होकर गुजरता है। लेकिन इनकम का बढ़ना, उसके बाद फिर कह सकते हैं कि करियर में अपलिफ्टमेंट आना, ये सारा चीज़ उन लोग को देखने को मिला है जब से शनिदेव का गोचर होना चालू हुआ है ग्यारह जनवरी 2023 के बाद से। उसके एक्चुअली अभी क्या चल रहा था, अभी देवगुरु बृहस्पति यहाँ से चल रहे हैं, तो यहाँ से देवगुरु बृहस्पति का नीच दृष्टि आपका कार्य क्षेत्र में पड़ रहा था। लेकिन एक्चुअली अब क्या होगा कि शनिदेव वक्री होने वाले हैं। अब वक्री होने से क्या हो जाएगा कि अब देवगुरु बृहस्पति का जो नीच दृष्टि आपका कार्य क्षेत्र में पड़ रहा था वो प्रभावहीन हो जाएगा, यानी वो दृष्टि का कोई प्रभाव नहीं हुआ, आपका कार्य क्षेत्र बहुत अच्छा होने वाला है। मतलब अगर आप, हो सकता है कि अगर आप कहीं प्रयासरत थे, कहीं कोई जॉब या कहीं इस टाइप का चीज़ अगर आप खोज रहे थे, या मतलब अब टाइम आपका ऐसा टाइम होने वाला है कि मतलब अगर आपको कहीं एप्लीकेशन या इस टाइप का चीज़ अगर आप कहीं डालते हैं इस टाइम पीरियड पे, तो निसंदेह इस टाइम पीरियड पे आपको लाभ देखने को मिलेगा। हाँ, इस टाइम पीरियड पे वही है, करियर तो बहुत अच्छा होने वाला है, लेकिन अब वही है आपका हेल्थ अप डाउन तो चल ही रहा है। मतलब जितना भी लोग मेष राशि वाला है उन लोग का हेल्थ थोड़ा सा अप डाउन चल रहा है, लेकिन यहाँ पे अब अप डाउन हेल्थ का आपको और ध्यान रखने का जरूरत है, क्योंकि यहाँ पे शनिदेव का नीच दृष्टि आपका हेल्थ पे पड़ने वाला है। और एक्चुअली वक्री नीचे, वक्री दृष्टि है, वक्री दृष्टि है तो मतलब यहाँ नीच दृष्टि आपका हेल्थ को लेकर आपको बहुत ज़्यादा सावधान होने का जरूरत है कि यहाँ से सीधा नीच दृष्टि जा रहा है आपके लगन पे, और जब भी कोई ग्रह वक्री हो रहा है तो उसका दृष्टि भी अब प्रभावशाली हो जाएगा, दृष्टि में भी अब उसका बल होगा। ये चीज़ आपको देखने को मिल सकता है। और देख लेते हैं कि यहाँ से प्रभाव क्या होगा। यहाँ से इनका पंचम दृष्टि पे भी जाएगा, यानी कि आज जो भी स्टूडेंट्स हैं या जो भी लोग एजुकेशन ले रहे हैं, इस टाइप का चीज़ हो सकता है कि जैसे हिस्ट्री रिलेटेड सब्जेक्ट्स है, इस टाइप का सब्जेक्ट आपको पढ़ने को बहुत ज़्यादा मन कर सकता है, यहाँ पे कह सकते हैं कि ऑयलिंग, रिफाइनरी, इस टाइप का जो लोग माइनिंग या इस टाइप का कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो उस टाइप का सब्जेक्ट पढ़ने में बहुत ज़्यादा मन कर सकता है। यहाँ पे आप कोई भी टाइप का एजुकेशन ले रहे हो, ये टाइम पीरियड पे आपका एजुकेशन लेने के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि हालांकि सूर्य का राशि है और शनि और सूर्य में मित्रता नहीं है, शत्रुता है, लेकिन फिर भी पिता पुत्र हैं दोनों है, तो उसका प्रभाव जो होगा सम हो जाएगा, ना प्रभाव बहुत अच्छा आएगा ना प्रभाव बहुत खराब आएगा। लेकिन सम प्रभाव होने के बावजूद भी यहाँ पे कह सकते हैं कि विद्या में यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है कि इस टाइम पीरियड एजुकेशन के लिए अच्छा रहने वाला है। मतलब ओवरऑल सारा टाइम पीरियड इस टाइम पीरियड के लिए ओवरऑल चीज़ अच्छा रहने वाला है। एक चीज़ बस यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक ही है कि शनि का जो अष्टम दृष्टि है ये थोड़ा खतरनाक पड़ रहा है। ये पड़ रहा है आपका अष्टम घर, यानी कि जितना भी प्रकार का कुरीति है वहाँ पड़ रहा है। तो यहाँ चढ़ने के कारण अभी हो सकता है कि फ्रेंड सर्कल से थोड़ा सा बच के रहिए। फ्रेंड सर्कल से फालतू का वाद विवाद आपको देखने को मिल सकता है, मतलब फालतू का डिबेट्स हो गया, इस टाइप का चीज़ आपको देखने को मिल सकता है। मतलब सोशली बहुत एक्टिव अभी आपको रहने का मन कर रहा होगा, लेकिन सोशली बहुत एक्टिव ना रहिए, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ पे एक चीज़ और देख लेते हैं कि और प्रभाव क्या होगा। दसमस दसमेश होके कार्य क्षेत्र का मालिक होकर लाभ भाव में गए हैं, यानी कि डिजायर फुलफिलमेंट, यानी कि इच्छा का पूर्ति जरूर होगा। यही टाइम पीरियड पर जैसे ही शनिदेव का गोचर, शनिदेव उनतीस जून के बाद से पंद्रह नवंबर को गए हैं, ये टाइम पीरियड पर विशिष्ट आपको देखने को मिल सकता है कि जितना भी लोग बिजनेसमैन है, आप लोग को ये टाइम पीरियड पर बहुत अच्छा अर्थ का प्राप्ति होने वाला है, यानी कि वेल्थ का। जितना भी लोग जॉब में हैं उन लोग के लिए भी टाइम पीरियड अच्छा है, स्टेटस राइज ही हो रहा है, यानी कि जॉब के लिए अच्छा हो गया, बिजनेस के लिए अच्छा हो गया, और जितना भी उस टाइप का वर्क हो गया जिसमें अगर आप समझ जाइए कि अगर आप कहीं व्यापार कर रहे हैं और जिसमें कस्टमर का आना जाना का इंपॉर्टेंस बहुत है, मतलब खुदरा व्यापार हो गया या इस टाइप का व्यापार हो गया तो इसके लिए भी अच्छा है, या कोई सा भी बिजनेस हो जाए तो इस टाइप का इस टाइप का चीज़ से भी आपको मतलब लाभ देखने को मिल सकता है। और अगर आप ऑयलिंग का काम कर रहे हैं या मतलब अगर रिफाइनरी हो गया, ऑयल हो गया, इस तरह का चीज़ से तो विशेष लाभ देखने को मिल रहा है, क्योंकि शनि भगवान को वैसे भी तेल का ही कारक, तेल का ही कारक और इन्हीं सब चीज़ों का कारक बोला जाता है। तो इन सब चीज़ से आपको विशेष लाभ का प्राप्ति होने का पूरा योग है। और उसके अलावा क्या प्रभाव होगा, हालांकि प्रभाव अभी एक्चुअली क्या चल रहा है कि मतलब जब तक देवगुरु बृहस्पति का गोचर रह चल रहा है वृषभ राशि में, तो उसमें एक्चुअली आपका कार्य क्षेत्र में थोड़ा सा समस्या आ रहा होगा बीच में, क्योंकि दसम घर पे नीचे दृष्टि चल रहा थी। जितना भी लोग सुपरफिशियल था लोग था, लोग आपका जो वर्क है आपको एक्नॉलेजमेंट उस टाइप का नहीं मिल रहा होगा। लेकिन शनिश्चर जब वक्री होंगे ना तब एक्चुअली होगा क्या कि अब शनि भगवान भी प्रतिगामी हो गए, तब होगा क्या कि प्रभाव तो आएगा, नीचे दृष्टि देवगुरु बृहस्पति का प्रभाव आएगा, लेकिन अब शनिश्चर बली होने के कारण ही प्रभाव निस्तेज हो जाएगा, यानी कि प्रभाव में बल नहीं रह जाएगा। तो इस इस टाइम पीरियड पे आपका करियर के लिए बहुत अच्छा टाइम पीरियड होने वाला है, यानी शनि का दशा में आपको पूरा ही टाइम पीरियड में शनि का दशा करें कि शनि का गोचर का आपको भरपूर लाभ मिलने वाला है। मेष राशि वाला के लिए शनिदेव का जो वक्री गोचर है, वक्री में बस जो ग्रह जहां पे स्थित है ना उसका प्रभाव बढ़ जाएगा, क्योंकि उसका चेष्टा बल बढ़ जाएगा। अब जैसे मान लीजिए कि मतलब पृथ्वी है, पृथ्वी से कोई ग्रह यहाँ पे था, आप समझ रहे हैं। अब जो ग्रह वक्री होगा वो यहाँ पे आ गया है, एकदम यहाँ पे। आप अगर आप आकाश मंडल में जाकर थोड़ा सा एस्ट्रोनॉमी के बारे में नॉलेज होगा तो ग्रह आप अपना नेत्र से आप उस ग्रह को देख भी पाएंगे। तो इसलिए इस ग्रह का प्रभाव जो है अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा पड़ेगा। जितना भी लोग भूमंडल या जितना भी लोग इस लोक भूमि लोक पे रह रहा है, इस इस जगह पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। तो बस इस टाइम पीरियड पे आपका करियर के लिए बहुत अच्छा टाइम पीरियड हो रहा है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो उसके लिए भी एजुकेशनल इस टाइम पीरियड पे एजुकेशन या इस टाइप का डिग्री लेने के लिए भी टाइम पीरियड अच्छा होने वाला है। हाँ, बस एक चीज़ है कि थोड़ा सा हेल्थ को लेकर बहुत सजग होने का आपको जरूरत है। बस मोटा मोटी आपको हेल्थ को ही लेकर सजग होने का जरूरत है और फालतू का वाद विवाद और सोशल होने का जरूरत नहीं है। बाकी बहुत अच्छा आपके लिए ट्रांजिट होने वाला है, बहुत अच्छा गोचर होने वाला है। यहाँ तक आने के लिए धन्यवाद। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।